APEEDA का जो मुख्य काम है वो है देश से कृषि और कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ाना। और आपको जानकर खुशी होगी कि आज हम दुनिया के सातवें नंबर पर आते हैं जो निर्यात करते हैं कृषि और कृषि उत्पाद। और दुनिया में जो टॉप टेन कंट्रीज़ जैसा मैं जिक्र कर रहा हूँ उसमें भारत का नाम आता है। और शायद ही कोई ऐसा उत्पाद है जो हम निर्यात नहीं कर रहे। चाहे आप चावल रहें, प्रोसेस फूड कहें, हमारे फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल कहें, और जो ख़ास हमारे हिंदुस्तानी उत्पाद हैं, जो स्नैक्स फूड आइटम्स हैं, रसगुल्ला, समोसा, इनका भी जिक्र करें, और ये भी दुनिया के कोने कोने में जाता है। आज भारत का व्यंजन जो है वो दुनिया भर में लोग उसको पसंद कर रहे हैं। ये जो एग्जीबिशन लगी है, aahar एग्जीबिशन, इंटरनेशनल एग्जीबिशन है, इसमें APEEDA ने एक बहुत बड़ा एरिया लिया है और यहाँ पर हमारे जो मेंबर्स हैं, एक्सपोर्टर्स हैं, वो अपने उत्पाद की प्रदर्शनी लगा रहे हैं। यहाँ पर देखेंगे कि आप कुछ ऐसे उत्पाद हैं जो पहले से ही बिक रहे हैं, जाने माने हैं, और कुछ ऐसे उत्पाद हैं जो नए हैं, न्यू टेक्नोलॉजी, इनोवेशंस आपके सामने नज़र आएंगे। जैसे मैं उदाहरण के लिए बताऊं, मूंगफली का पाउडर आपने सुना नहीं होगा, लेकिन मूंगफली का पाउडर जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, प्रोटीन बेस्ड है, मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ। इस तरीके के उत्पाद हैं, चॉकलेट्स हैं, चावल है, प्रोसेस फूड हैं, और ऐसे टेक्नोलॉजी है जिसमें कि आपके जो उत्पाद है वो एक एक साल, दो दो साल तक उसकी शेल्फ लाइफ हो रहती है बगैर किसी रेफ्रिजरेशन में रखे हुए। तो इस तरीके की टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं, इन उत्पादों को दिखा रहे हैं। मुख्य उद्देश्य है इसका कि हमारे देश में भी लोग अच्छा खाना खाएं। और हमारे देश में आप जानते हैं कि प्रोसेस फूड की डिमांड अब बढ़ती जा रही है, क्योंकि जैसे जैसे वर्किंग पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे ही वो लोग कन्वीनियंस फूड की तरफ जा रहे हैं और एक्सपोर्ट भी बढ़ रहा है। आज हम आपको बताएं, हम एक लाख दस हज़ार करोड़ से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं इन उत्पादों का। तो हम लोग यहाँ पर इन प्रदर्शनी में सभी को आमंत्रित कर रहे हैं कि आएँ। और इसके अलावा यहाँ पर बहुत से डेलीगेट्स आए हुए हैं चाइना से, पेरू से, पोलैंड से, उनके साथ भी हम लोग one to one buyer seller meet कर रहे हैं। मुख्य उद्देश्य यही है कि भारत का जो उत्पाद है, कृषि उत्पाद है, उसका जितना से ज़्यादा हो सके हम लोग निर्यात कर सकें और लोकल मार्केट में भी पॉपुलैरिटी बढ़े।